क्या Jammu Kashmir सरकार चेहरे देखकर और आपके कनेक्शन और आपके रिश्ते देखकर आपको सिक्योरिटी देती है? ये एक बड़ा सवाल है। ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि सूत्रों की अगर माने तो Jammu Kashmir Police ने पिछले दिनों कुछ सीनियर पुलिस ऑफिसर्स की सिक्योरिटी को डाउनग्रेड किया और मेरे सूत्रों के मुताबिक अगर director general police Dilbag Singh intervene नहीं करते तो कई पुलिस ऑफिसर्स की सिक्योरिटी जो वाई जो वाई सिक्योरिटी में आते हैं उन पुलिस ऑफिसर्स की सिक्योरिटी विड्रॉ हो जाती, कईयों के पीएसओ विड्रॉ हो जाते, कईयों का गार्ड विड्रॉ हो जाता। ये सब कुछ हो रहा था और इस सब की जानकारी जब इन ऑफिसर्स ने, जिन्होंने आतंकवाद के साथ लोहा लिया है, आतंकवादियों के साथ लोहा लिया, जिन लोगों ने आतंकवाद ग्रस्त Jammu Kashmir में कमाल का काम किया, एसओजी के बिल्कुल शुरुआती दिनों में जिन लोगों के नाम से आतंकवादी कांपते थे, जिन ऑफिसर्स के नाम से आतंकवादी कांपते थे, उन्हीं ऑफिसर्स को लेकर अब मेरी जानकार सूत्रों के मुताबिक एक सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट का हिस्सा है जो ये मानता है कि अब हालात Jammu Kashmir में इतने बेहतर हो चुके हैं कि इनकी सिक्योरिटी विड्रॉ कर ली जानी चाहिए। ऐसा ही कुछ Jammu Kashmir Police में भी हुआ। मैं आपको ये बताऊं कि जो मेरे पास जानकारी उसके मुताबिक पांच कैटेगरी की, पांच कैटेगरीज में सिक्योरिटी को बांटा गया है। Z plus, Z, Y, X और एक्स वन, ये पांच कैटेगरीज हैं। आपकी थ्रेट परसेप्शन की बुनियाद पर कि आपको खतरा कितना है, उस खतरे की बुनियाद पर यह तय करती है सिक्योरिटी विंग कि किसको कितनी सिक्योरिटी दी जानी चाहिए। अब इस बुनियाद पर जब तय किया जाता है तो वो तमाम ऑफिसर्स जिन्होंने एंटी टेरर ऑपरेशंस में लीड ली और जिनके एंटी टेरर ऑपरेशंस को आज भी मिसाल के तौर पर नए ऑफिसर्स को, नए, नए ऑफिसर्स को ऑपरेशंस के बारे में जानकारी दी जाती है, उन्हीं ऑफिसर्स की सिक्योरिटी को डाउनग्रेड करने के बारे में जब Jammu Kashmir की सरकार ने सोचा तो कई ऑफिसर्स ने इसको लेकर प्रोटेस्ट किया। जो मेरी जानकारी है उस जानकारी के मुताबिक director general police Dilbag Singh ने इसमें इंटरवीन किया और सरकार को यह कहा कि आप इन ऑफिसर्स की सिक्योरिटी को फिलहाल विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। थ्रेट परसेप्शन इस बुनियाद पर तय नहीं किया जा सकता कि जम्मू के हालात या कश्मीर के हालात इस वक्त कितने बेहतर हैं। थ्रेट परसेप्शन इस बुनियाद पर तय किया जाता है कि इन लोगों को लेकर पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां, पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, आतंकवादियों का समूह क्या कुछ प्लान कर रहा है, इस बुनियाद पर तय किया जाएगा कि किसी की सिक्योरिटी को विड्रॉ किया जाए या ना किया जाए। और दूसरा ये, जब जम्मू शहर के बीचों बीच सुंजवां के जलालाबाद इलाके तक फिदायीन पहुंचते हैं और सीआईएसएफ की बस के ऊपर ताबड़तोड़ गोलीबारी करते हैं, उसके बाद जाकर एक एनकाउंटर होता है और दोनों फिदायीन मारे जाते हैं। तो क्या इन हालात में इन पुलिस ऑफिसरों की सिक्योरिटी को डाउनग्रेड करना, इनके पीएसओस को विड्रॉ करना, एस्कॉर्ट को इस बुनियाद पर तय करना कि कौन ऑफिसर डिस्पेंसेशन के कितना क्लोज है और कौन ऑफिसर डिस्पेंसेशन से कितना दूर है, क्या इस बुनियाद पर तय किया जाएगा कि किस ऑफिसर को कितनी सिक्योरिटी मिलनी चाहिए? मेरी इतला के मुताबिक कुछ ऑफिसर Jammu Kashmir पुलिस के ऐसे भी हैं जिनके पास 50-50 जवान हैं, कुछ के पास 45-45 जवान हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिनके घर में गार्ड, गार्ड अलग, स्टैंडिंग गार्ड अलग से हैं, पीएसओ अलग से हैं और ड्राइवर अलग से हैं। ये सब कुछ इन पुलिस ऑफिसर्स को दिया गया है। जाहिर सी बात है, आतंकवाद से इन लोगों ने लड़ाई लड़ी है और एक लंबे वक्त तक ये इंसर्जेंसी के खिलाफ लड़ाई लड़ते रहे हैं। इन बुनियादों पर उनकी थ्रेट परसेप्शन को ध्यान में रखते हुए जो कदम उठाए गए हैं वो उठाने जरूरी भी हैं, लेकिन कुछ ऑफिसर्स, चुने हुए कुछ ऑफिसर्स की सिक्योरिटी विड्रॉ करना और उनकी सिक्योरिटी को डाउनग्रेड करना बिना ये बताए, बिना ये एक्सप्लेन किए कि कौन सी, किस बुनियाद पर यह डाउनग्रेडिंग की गई है, ये साफ तौर पर यह दर्शाता है कि पॉलिटिसाइजेशन, ये इल्जाम लग रहा है, पुलिस ऑफिसर्स लगा रहे हैं कि पॉलिटिसाइजेशन हो गई है सिक्योरिटी की भी। वो ये कहते हैं कि साफ तौर पर सरकार को पुलिस ऑफिसर्स के मामले में इस सिक्योरिटी किसकी कितनी होगी उसको पॉलिटिसाइज किए बगैर थर्ड परसेप्शन की बुनियाद पर और इन लोगों ने आतंकवाद के मुकाबले में कितना कुछ अचीव किया है और सरकार के लिए और देश के लिए क्या कुछ किया है, उन बुनियादों पर तय किया जाना चाहिए कि किस पुलिस ऑफिसर की कितनी सिक्योरिटी रहेगी। और उसमें भी एक तमीज़ रखी जानी चाहिए कि जो कैटेगरी की बुनियाद पर जितनी सिक्योरिटी बनती है उतनी सिक्योरिटी सभी को दी जाए। यानी आप एक डीजीपी के मामले में तय करते हैं कि चार लोग काफ़ी हैं, चार गार्ड काफ़ी हैं। एक डीजीपी के मामले में आप तय करते हैं जी पचास भी काफ़ी नहीं है। एक के मामले में आप तय करते हैं पैंतालीस भी काफ़ी नहीं है। एक के मामले में आप तय करते हैं तीस भी काफ़ी नहीं है। एक पुलिस ऑफिसर को लेकर आपका ये पैमाना है कि इसके साथ चार पीएसओ होने चाहिए। एक पुलिस ऑफिसर को लेकर आपका ये मानना है कि यहां तीन होने चाहिए। जबकि जब हम पुलिस ऑफिसर से ये पूछते हैं जो Jammu Kashmir पुलिस की सिक्योरिटी विंग से जुड़े हुए रहे हैं, वो साफ तौर पर ये कहते हैं कि डीजीपी लेवल तक वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी जो है तमाम पुलिस ऑफिसर्स को मिलनी चाहिए। उसके बाद थर्ड परसेप्शन की बुनियाद पर कुछ एक पुलिस ऑफिसर्स ऐसे भी हो सकते हैं जिनको आप जेड कैटेगरी की सिक्योरिटी दे सकते हैं, लेकिन आप वाई कैटेगरी में जो फॉल करते हैं उन्हें भी जेड कैटेगरी की सिक्योरिटी देते हैं और उसकी कोई बेसिस नहीं बताते। ये पुलिस वालों के बीच में परेशानी का बाइस बनता है। सभी के साथ एक जैसा सुलूक होना चाहिए। अगर एक पुलिस ऑफिसर को आप वाई कैटेगरी का मानते हैं और दूसरे को आप जेड कैटेगरी का मानते हैं, जबकि दोनों ने एक जैसे ऑपरेशंस किए हैं, तो फिर सवाल ये खड़ा होता है कि इंसाफ के पैरामीटर्स क्या हैं। ये फीलिंग, ये सोच, ये विचार Jammu Kashmir पुलिस के उन ऑफिसर्स के जहनों में आज आ रहा है जिन ऑफिसरों ने एंटी टेरर ऑपरेशंस में कमाल का काम किया है। कई नाम है, मैं किसी का नाम यहां पर नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन जो मेरे सूत्रों ने और मेरे सोर्सेज ने मुझे बताया है, जो मेरी नॉलेज तक आया है, वो सब मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। मुझे ये भी बताया गया कि सिक्योरिटी रिव्यू कमेटी की मीटिंग हुई, उसी सिक्योरिटी रिव्यू कमेटी की मीटिंग में यह तय किया गया कि फलां फलां ऑफिसर्स की सिक्योरिटी को डाउनग्रेड किया जा, किया जाना चाहिए। सवाल यहां पर यह है कि आतंकवाद की थ्रेट आज भी है, फिदायीन हमला और फिदायीनों की एंट्री अगर सुंजवा तक होती है, अगर कुछ आतंकवादी जगती के पास मारे जाते हैं, कुछ आतंकवादी बन टोल प्लाजा के पास मारे जाते हैं, कुछ आतंकवादी बन से थोड़ा आगे जजर कोटली के पास मारे जाते हैं, ये सब पिछले सालों के मैं एनकाउंटर्स की बात कर रहा हूं। तो इस और उसके बाद रजौरी में जिस तरीके के एनकाउंटर हुए, पुंछ में जिस तरीके के एनकाउंटर हो रहे हैं, इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जब थ्रेट परसेप्शन और अलग-अलग पुलिस ऑफिसर्स की सिक्योरिटी को लेकर सरकार फैसला करना शुरू करे तो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स ये कहते हैं बुनियाद सिर्फ एक होनी चाहिए कि आपने एंटी टेरर ऑपरेशंस में कैसा काम किया है और दुश्मन आपको लेकर क्या मंसूबे बना रहा है।